आप देख रहे हैं फ्यूचर एक्सप्रेस और करीब करीब चौंसठ पैंसठ अंक ऊपर निफ्टी अभी कामकाज कर रहा है, ऑलमोस्ट डे हाई के आसपास, और सेंसेक्स और निफ्टी बैंक भी रफली एक चौथाई फीसदी ज़्यादा की बढ़त के साथ ट्रेड करता हुआ ब्रॉडर मार्केट्स भी खरीदारी में है। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे chemical स्पेस को लेकर, जहां पर एक अच्छी खरीदारी आज देखने को मिल भी रही है। दरअसल एक यूबीएस की रिपोर्ट आई है और उस यूबीएस की रिपोर्ट का भी इम्पैक्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तमाम रिपोर्ट क्या कह रही हैं, डिटेल्स क्या हैं, इस पर भी बातचीत कर लेते हैं। आशीष हमारे साथ मौजूद भी हैं। तो आशीष, आज Deepak nitrite, PI industry, even cash market में जुबिलेंट इंग्रेविया ऐसे स्टॉक ज़बरदस्त तेजी में है, क्या हुआ ऐसा आज?
इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है ये दिग्गज फॉरेन ब्रोकरेज हाउस यूबीएस की तरफ से। यूबीएस दरअसल अपनी रिपोर्ट में दो chemical stocks को लेकर बुलिश हो रहा है। वो दोनों स्टॉक्स हैं PI Industries और नवीन फ्लोरीन। PI Industries पे खरीदारी करने का कॉल 4800 के टारगेट्स के साथ, कल की क्लोज से 28% का अपसाइड, और ऐसे ही नवीन फ्लोरीन पे खरीदारी की कॉल 4250 का लक्ष्य, यानी कि कल की क्लोज से 16% का उछाल यूबीएस को नजर आता है। अब रीजंस क्या है? यूबीएस कह रहा है जो चाइना में लगातार कैपेसिटी एक्सपेंशन चल रहे थे, अब वो पीक आउट हो रहे हैं और वहां से अब प्रेशर रिड्यूस होना शुरू होगा, और इस सेक्टर में जो रिकवरी है वो अब प्रोलॉन्ग देखने को मिलेगी, यानी कि लंबे समय तक देखने को मिलेगी। और चार पॉइंटेड पॉइंट हाईलाइट करें उन्होंने क्यों ब्रोकरेज बुलिश हो रहा है। उनका कहना है स्टिमुलस पॉलिसीज जो चाइना में अनाउंस हो रही हैं उसके चलते वहां पे मार्जिन एक्सपेंशंस में सपोर्ट मिल रहा है, ये ग्लोबली उसका फायदा मिल रहा है। प्रोड्यूसर्स अब अपने यूटिलाइजेशन लेवल्स को एडजस्ट कर रहे हैं ताकि सप्लाई और डिमांड सिचुएशन इंप्रूव हो सके। कैपेसिटी एडिशंस में अब डिलेज देखने को मिल रहे हैं और ग्रेजुअल इन्वेंट्री रिडक्शन हो रहा है, तो उससे स्टेबिलिटी मिलती हुई नजर आएगी। हालांकि ये रिपोर्ट ये भी बात हाईलाइट कर रही है कि नियर टर्म में डिमांड chemical स्पेस में ठंडी देखने को मिलेगी और 2024 में आपको याद होगा कुछ ब्रोकरेजेस हाईलाइट कर रही थी chemical सेकंड हाफ में बेहतर करता हुआ नजर आएगा। वो सिक्लिकल अपटर्न जो एक्सपेक्ट कर रहे थे आप, वो ठंडा रहेगा, अभी समय लगेगा। Near term challenges, long term trajectory अच्छी। इसी रिपोर्ट पे जाते आते उन्होंने दो सेल रिकमेंडेशंस भी दी हैं। आरती इंडस्ट्री सेल कॉल है 615 के टारगेट के साथ, और लाइकवाइज गुजरात फ्लूरो में भी वो कह रहे हैं बिकवाली करके चलिए, 3000 तक के लक्ष्य हैं। तो ये दबाव इन दोनों स्टॉक्स में देखने को मिलेगा, लेकिन लंबी अवधि के लिहाज से वो दोनों अट्रैक्टिव, PI Industries और नवीन फ्लोरीन।
PI इंडस्ट्री, नवीन फ्लोरीन, इनके ऊपर आप अदरवाइज नजर रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आशीष। वैसे भी अभी थोड़ी पहले हम बातचीत करके चुके हैं PI इंडस्ट्री में, लेकिन आ, शिल्पा मैम, कैश मार्केट में जुबिलेंट इंग्रेविया।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।